बहुत से स्टूडेंट्स Czech Republic में पढ़ने के ख्वाहिशमंद होते हैं, बट Documentation Process जो है वो इतना मुश्किल है कि बहुत से स्टूडेंट्स को जो है वो परेशानियों का, कन्फ्यूजन्स का सामना करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर तीन टाइप्स की जो है वो आपके पास डॉक्यूमेंट प्रोसेस आते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना इन तीनों पॉइंट्स के ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाई जाए ताकि हमारे स्टूडेंट्स की जो है वो परेशानी रिजॉल्व हो सके, उनको कोई भी Documentation Process में जो है वो कन्फ्यूजन का सामना ना करना पड़े। तो आज की इस वीडियो में हम इन तीनों पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो व्यूअर्स, Czech Republic की Documentation Process के लिए सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर आता है सुपर लीगलाइजेशन का प्रोसेस। तो हमारे पास यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि what is super legalization. आपके तीन डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो Czech Republic एम्बेसी की तरफ से जो है वो सुपर लीगलाइज्ड होते हैं, जिनमें आपकी लास्ट डिग्री, आपकी लास्ट ट्रांसक्रिप्ट और आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट शामिल है। अगर आप बैचलर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी लास्ट डिग्री जो होगी वो इंटरमीडिएट की और उसी की ट्रांसक्रिप्ट होगी। अगर आप मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी बैचलर्स की लास्ट डिग्री और साथ पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट होगा। इसी तरह अगर आप मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके यहाँ पर लास्ट डिग्री होगी बैचलर्स की, बैचलर्स की ट्रांसक्रिप्ट होगी और आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट होगा। ये तीन डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो आपके सुपर लीगलाइज्ड होते हैं Czech Republic की एम्बेसी की तरफ से। इन तीनों डॉक्यूमेंट्स को सुपर लीगलाइज करवाने के लिए आपको एम्बेसी से जो है वो अपॉइंटमेंट लेना पड़ती है। Czech Republic की एम्बेसी से सुपर लीगलाइज करवाने के लिए आपको अपॉइंटमेंट का जो है वो टाइम ड्यूरेशन सेट मिलता है। Czech Republic को आपने हर महीने की आखिरी तारीख को सुबह आठ बजे ईमेल करनी होती है अपॉइंटमेंट लेने के लिए। ये एक उनका स्पेसिफिक रूल है जिसके लिए आपको अपॉइंटमेंट रिक्वेस्ट करना पड़ती है और आपको डॉक्यूमेंट्स की सुपर लीगलाइजेशन करवाने के लिए अपॉइंटमेंट मिल जाती है। एम्बेसी कुछ फीस चार्ज करती है डॉक्यूमेंट को सुपर लीगलाइजेशन करने के लिए। पर डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर चौबीस से पच्चीस यूरो चार्ज किए जाते हैं। यहाँ पर आपने इस चीज का ख्याल रखना है कि यहाँ पर आपसे पीकेआर करेंसी नहीं ली जाएगी, पाकिस्तानी करेंसी आप यूज नहीं कर सकते। इसीलिए आप जाने से पहले इसको यूरो में जो है वो कन्वर्ट करके जाएं, क्योंकि यूरो करेंसी ही वहां पर एक्सेप्टेबल है। चौबीस से पच्चीस यूरो वो पर डॉक्यूमेंट लीगलाइज करने के लेते हैं, जो कि Czech Republic की ऑफिशियल करेंसी के हिसाब से देखें तो वो छह सौ साढ़े छह सौ चेक क्राउन बनते हैं, जिसका अगर आप पाकिस्तानी कैलकुलेट करके अंदाजा लगाएं तो पर डॉक्यूमेंट जो है वो आपसे साढ़े सात हजार, सात हजार आठ सौ रुपए चार्ज करते हैं। It means आपके तीनों डॉक्यूमेंट्स जो है वो बाईस से चौबीस हजार के अंदर सुपर लीगलाइज्ड हो जाते हैं। सुपर लीगलाइज का मतलब यही होता है कि जिसमें उन्होंने ये चीज देखनी होती है कि आपकी जो लास्ट डिग्री है, लास्ट ट्रांसक्रिप्ट है और आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट जो है वो रेलेवेंट अथॉरिटी की तरफ से ओरिजिनली स्टैम्प्ड है, क्या वो फेक तो नहीं है। बस ये स्टैंप और साइन को उन्होंने देखना होता है कि ये ओरिजिनल होने चाहिए, आपके तीनों डॉक्यूमेंट्स हमेशा ओरिजिनल हो, फेक नहीं होने चाहिए। इसी तरह जब आप ईमेल करते हैं हर महीने की आखिरी तारीख को सुबह आठ बजे अपॉइंटमेंट रिक्वेस्ट करते हैं, जब आपको अपॉइंटमेंट मिल जाती है, सुपर लीगलाइजेशन का प्रोसेस ज्यादा लंबा नहीं होता, कुछ घंटों के अंदर ही आपको तीनों डॉक्यूमेंट्स जो है वो सुपर लीगलाइज्ड होकर मिल जाते हैं। सुपर लीगलाइजेशन का प्रोसेस आप खुद भी कर सकते हैं, यानी कि जो एप्लीकेंट है जो जाना चाह रहा है Czech Republic स्टडी करने के लिए, वो खुद भी जा सकते हैं, या वो अपने ब्लड रिलेशंस में से लाइक अपने फादर, अपनी मदर, अपने सिस्टर और अपने ब्रदर को भी भेज सकते हैं डॉक्यूमेंट्स को सुपर लीगलाइज करवाने के लिए। अगर आप ईमेल कर देते हैं अपॉइंटमेंट लेने के लिए, आपको उसी वक्त जवाब नहीं आता और आप कंटिन्यूसली तीन से पांच दिन तक वेट करते हैं, फिर भी अगर आपको वहां से ईमेल का जवाब नहीं आता, इट्स मीन आपकी जो रिक्वेस्ट है वो रिजेक्ट कर दी गई है। सो आपने अगले महीने की आखिरी तारीख को सुबह आठ बजे जो है वो दोबारा अपॉइंटमेंट के लिए रिक्वेस्ट सेंड करनी है। वैसे अमूमन ऐसा होता नहीं है, बट इन केस अगर ऐसा हो भी जाता है तो आपने हर महीने की आखिरी तारीख को सुबह आठ बजे एम्बेसी को मेल करनी होती है डॉक्यूमेंट्स को सुपर लीगलाइज करवाने के लिए। सो व्यूअर्स, ये होता है सुपर लीगलाइजेशन का प्रोसेस, जिसमें आपके तीन डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो सुपर लीगलाइज्ड होते हैं, जिनमें आपके लास्ट डिग्री, आपकी लास्ट ट्रांसक्रिप्ट और आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट शामिल है। इन तीनों को सुपर लीगलाइज्ड आपने करवाना होता है, जिनकी फीसेस भी मैंने आपके साथ डिस्कस करनी है। आपने एम्बेसी जाने से पहले अपनी पाकिस्तानी करेंसी को जो है वो यूरो में कन्वर्ट करके जाना है। पर डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर सुपर लीगलाइज करने का 24 से 25 यूरो चार्ज करते हैं, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन साढ़े सात से साढ़े आठ हजार रुपए बनते हैं। तो इस तरह अगर आप कैलकुलेशन करें तो तकरीबन बाईस से चौबीस हजार के अंदर आपके तीन डॉक्यूमेंट्स जो है वो सुपर लीगलाइज होते हैं चेक रिपब्लिक की एम्बेसी से, जो कि इस्लामाबाद में मौजूद है। डॉक्यूमेंट्स को सुपर लीगलाइज करवाने के लिए आपने एम्बेसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर हर महीने की आखिरी तारीख को सुबह आठ बजे उनको अपॉइंटमेंट रिक्वेस्ट की मेल करनी होती है। अगर आपकी मेल एक्सेप्ट हो जाती है तो आपने इंतजार करना होता है, आपको ईमेल आ जाती है उनकी तरफ से, आपको डेट मिल जाती है अपॉइंटमेंट की। अगर तीन से पांच दिन तक आपको कोई भी ईमेल मौसूल नहीं होती है, इट्स मीन आपकी जो रिक्वेस्ट है वो रिजेक्ट कर दी गई है। सो आपने दोबारा अगले महीने की आखिरी तारीख को सुबह आठ बजे एम्बेसी को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर यही सेम प्रोसेस करते हुए मेल करनी है और रिक्वेस्ट करनी है अपॉइंटमेंट के लिए फॉर डॉक्यूमेंट सुपर लीगलाइजेशन। उम्मीद करता हूं मैंने कोई पॉइंट मिस नहीं किया होगा सुपर लीगलाइजेशन के प्रोसेस के हवाले से। फर्दर अगर मैंने कोई पॉइंट मिस कर भी दिया हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, अदरवाइज आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी चेकआउट कर सकते हैं। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि आता है नोटराइजेशन का। So notarization is an identity based fraud measure, anti fraud measure performed by a government authorized person which is called a notary public. A notary public's role is to verify a document signer's identity, to witness the signing. Notarization हमेशा आपकी डिस्ट्रिक्ट की कचहरी में बैठे हुए लॉयर्स करते हैं, बट नोटराइजेशन करवाने से पहले आप ये मेक श्योर कर लें कि आपके लॉयर के पास वैलिड नोटरी पब्लिक का लाइसेंस है भी या नहीं, क्योंकि वैसे भी आप जानते हैं कि पाकिस्तान में बहुत ज्यादा फ्रॉड चल रहा है। तो इस लिहाज से आपने ये चीज को मद्देनजर रखना है, इसको जरूर चेक करना है कि आप जिस वकील से अपने डॉक्यूमेंट्स को नोटराइज करवा रहे हैं क्या उस वकील के पास वैलिड नोटरी पब्लिक का लाइसेंस है भी या नहीं। वही तीन डॉक्यूमेंट्स आपने कॉपी करवा कर लेके जाने होते हैं। याद रखिएगा यहां पर आपने अपने तीनों डॉक्यूमेंट्स लाइक आपकी लास्ट डिग्री, आपकी ट्रांसक्रिप्ट और आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट, इन्हीं तीनों डॉक्यूमेंट्स को आपने नोटराइज करवाना होता है। ओरिजिनल्स जो है वो आपने नोटराइज नहीं करवाने होते हैं, आपने कॉपीज नोटराइज करवानी होती है। वैसे आप इन केस जो है ओरिजिनल साथ लेकर जाएं, बट इनकी कॉपीज करा के आपने इनकी कॉपीज को जो है वो नोटराइज करवाना होता है। आपके तीनों डॉक्यूमेंट्स के ऊपर इन चार स्टैम्प्स का होना लाजमी है। नंबर वन पे आती है आपके लॉयर की स्टैम्प जिससे आप नोटराइज करवा रहे हैं अपने डॉक्यूमेंट। नंबर सेकंड पे नोटरी पब्लिक की जो है वो स्टैंप होनी चाहिए। नंबर थर्ड पे attested to be true copy की स्टैंप होनी चाहिए। And at last four number पर notarize to take effect to all continents out of Pakistan under international law. ये आखिरी जो स्टैंप होती है ये ट्रायंगल शेप में होती है और यही जो सेंटेंस मैंने आपको बताया ये उस ट्रायंगल शेप के अंदर वाली साइड पर लिखा होता है।
ये चार स्टैम्प्स का आपके डॉक्यूमेंट्स पे होना लाजमी है। याद रखिएगा, आपने तीन डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो ओरिजिनल भी साथ लेकर जाने हैं और उनकी कॉपीज भी साथ लेकर जानी है। ओरिजिनल्स को आपने नोटराइज नहीं करवाना, तीनों कॉपीज को आपने नोटराइज करवाना है। ये चारों स्टैम्प्स उन पर जरूर होनी चाहिए। तीनों डॉक्यूमेंट्स आपको उसी वक्त जो है वो नोटराइज करके दे दिए जाते हैं। पर डॉक्यूमेंट जो है वो आपसे यहाँ पर पांच सौ रुपए चार्ज किया जाता है। ये एक ऑन एन एवरेज रेट मैं आपको बता रहा हूं, बाकी फर्दर आप अपने डिस्ट्रिक्ट की कचहरी में जाके लॉयर्स से, डिफरेंट लॉयर से कंसर्न कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पाकिस्तान के लॉयर्स भी जो है वो वैसे ही हैं, आपको हर लॉयर की जो है वो डिफरेंट फीस मिलेगी। कोई 500 चार्ज करेगा, कोई 600 करेगा, कोई 700 करेगा, डिफरेंट डिफरेंट फीसेज होंगी क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के जो वकील होंगे। तो इस वजह से इस चीज की आपने कंफर्मेशन जरूर कर लेनी है और इन तीनों डॉक्यूमेंट्स की कॉपीज को जो है वो आपने नोटराइज करवाना है। तो ये था हमारा नोस्ट्राइजेशन का प्रोसेस। उम्मीद करता हूं मैंने इसमें भी कोई पॉइंट मिस नहीं किया होगा। इन केस अगर मैंने कोई पॉइंट जो है वो मिस कर दिया हो, आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो मूव करते हैं अपने लास्ट पॉइंट की तरफ जो कि नॉस्ट्रिफिकेशन का है। Do you know what nostrification means? Nostrification is a document that is required if you want to study in the Czech Republic. It helps the government to verify that the degree you received from secondary school in the country has the same value as a degree you received in Czech Republic. This document proves that your previous studies are equal to comparable Czech education. If you are applying to universities in Czech Republic, don't forget to apply for nostrification document. Nostrification provided by the regional authorities. The regional authority in Prague also represents the contact place where you will get answers to your questions about the process of your documents. Another possibility of recognition is, in addition to nostrification, also recognition within the admission procedure that has an institutional accreditation. Such a recognized education applies only to that particular university and faculty and cannot be used for admission procedure to other institutions. Basically documents की nostrification जो है वो दो लेवल्स पे होती है। नंबर फर्स्ट, अगर आपने इंटरमीडिएट किया हुआ है और आप बैचलर्स के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं। नंबर सेकंड, आपने हायर स्टडी की हुई है, आप ग्रेजुएट हैं, आप मास्टर्स के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं, या आपने मास्टर्स किया हुआ है और पीएचडी के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं। ये दो लेवल्स पे आपके डॉक्यूमेंट्स की जो है वो नॉस्ट्रिफिकेशन की जाती है। इंटरमीडिएट की नॉस्ट्रिफिकेशन के जो है वो दो चैनल्स हैं। Number one is within admission process. बहुत सी यूनिवर्सिटीज जो है चेक रिपब्लिक की वो ऑथोराइज्ड होती हैं Czech Ministry of Youth Sport and Education की तरफ से कि वो विद इन एडमिशन आपके डॉक्यूमेंट्स को नॉस्ट्रीफाई करें, जिसका मतलब है कि यहां पर दो कैटेगरीज फॉल करती हैं, एक स्पेसिफिक नॉस्ट्रिफिकेशन की और एक जनरल नॉस्ट्रिफिकेशन की। स्पेसिफिक नॉस्ट्रिफिकेशन जो है वो इस तरह होती है कि आपने जिस स्पेसिफिक यूनिवर्सिटी में स्पेसिफिक फैकल्टी में अप्लाई किया है, सिर्फ नॉस्ट्रिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स की बेस पे आप उसी फैकल्टी और यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाई कर सकेंगे। इसके अलावा आप किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में क्या बल्कि उसी यूनिवर्सिटी की किसी दूसरी फैकल्टी में भी उन्हीं डॉक्यूमेंट्स की नॉस्ट्रिफिकेशन की बेस पर अप्लाई नहीं कर सकते। और दूसरी आ जाती है आपके पास जनरल नॉस्ट्रिफिकेशन, जिसका मतलब है कि आप चेक रिपब्लिक की किसी भी यूनिवर्सिटी में किसी भी फैकल्टी के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। इनकेस अगर आपका उस यूनिवर्सिटी में उस फैकल्टी में एडमिशन नहीं भी हुआ तो आप उन्हीं डॉक्यूमेंट्स की बेस पे किसी भी दूसरी यूनिवर्सिटी में या उसी यूनिवर्सिटी के किसी दूसरी फैकल्टी में अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दो प्रोसेस होते हैं डॉक्यूमेंट्स की नॉस्ट्रिफिकेशन के। इसलिए मैं आपको यहां पर रिकमेंड करूंगा कि ऐसी यूनिवर्सिटीज को चूज करें जो विद इन एडमिशन प्रोसेस जो है वो आपकी इंटरनल इवेल्युएशन भी कर दें और वो यूनिवर्सिटीज की तरफ से ही आपके तमाम डॉक्यूमेंट्स की नोस्ट्रिफिकेशन भी हो जाती है। तो ऐसी यूनिवर्सिटीज का इंतखाब करें। नोस्ट्रिफिकेशन के लिए भी आपको यहाँ पर तीन डॉक्यूमेंट्स ही रिक्वायर्ड होते हैं, जैसा कि मैंने आपसे पहले सुपर लीगलाइजेशन में भी डिस्कस किया, नोटराइजेशन में भी डिस्कस किया, वही तमाम डॉक्यूमेंट्स आपको नोस्ट्रिफिकेशन के लिए भी चाहिए होते हैं। आपकी लास्ट डिग्री, आपकी लास्ट ट्रांसक्रिप्ट और आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट। अब अगर आप बैचलर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहां पर जरूरी है कि आपने अपने इंटरमीडिएट की लास्ट डिग्री को, ट्रांसक्रिप्ट को और पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट को जो है वो चेक लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट जरूर करवाना है। अच्छा, अब यहां पर आपने एक चीज का ख्याल रखना है, अगर आप बैचलर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ऑब्वियसली सी बात है आपने अपनी लास्ट डिग्री जो है वो इंटरमीडिएट की देनी है और ट्रांसक्रिप्ट भी इंटरमीडिएट की देनी है। आपने अपनी इंटरमीडिएट की डिग्री, इंटरमीडिएट की ट्रांसक्रिप्ट और अपने पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट को जो है वो चेक लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट करके जो है वो नोस्ट्रीफाई करवाना है। अलबत्ता ये रूल जो है वो बैचलर्स और मास्टर्स के लिए नहीं है। बैचलर्स और मास्टर के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स को ट्रांसलेट करवाना जरूरी नहीं होता, बट अगर आप बैचलर्स में अप्लाई कर रहे हैं देन आपको अपनी लास्ट डिग्री जो इंटरमीडिएट की होगी उसकी ट्रांसक्रिप्ट और अपने पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट को जो है वो ट्रांसलेट करवाना होगा इनकी ऑफिशियल चेक लैंग्वेज के अंदर। तो इस तरह आप अपना with in admission process university से भी अपने डॉक्यूमेंट्स को नोस्ट्रीफाई करवा सकते हैं। अदरवाइज ये तीनों डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपको प्राग सिटी में जो है वो मेल के थ्रू भिजवाने होंगे, कोरियर के थ्रू भिजवाने होंगे, जो कि उनका प्राग सिटी हॉल कहलाता है। आपने वहां पे उनको ये डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं और वहां पे ही आपके ये डॉक्यूमेंट्स नोस्ट्रीफाई होंगे। 1000 चेक क्राउन जो है वो तो यूनिवर्सिटी अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव फीस चार्ज करती है, अदरवाइज आपके जो डॉक्यूमेंट्स जो है प्राग सिटी हॉल से नोस्ट्रीफाई होंगे, उसकी आपसे यहां पर जो है वो 3000 चेक क्राउन जो है वो फीस चार्ज की जाती है for bachelors and masters document, क्योंकि आपको यहां पर बैचलर्स और मास्टर के डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो ट्रांसलेट नहीं करवाना पड़ते हैं। आपने सेम यही डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो बाय कोरियर बाय मेल जो है वो उनको भेजने होते हैं और वहां से आपके ये तीनों डॉक्यूमेंट्स जो है वो नोस्ट्रीफाई होते हैं इन 3000 चेक क्राउन। और इन दोनों प्रोसेस की टाइम ड्यूरेशन की बात करूं तो यहां पर आपको 30 टू 60 डेज जो है वो टाइम रिक्वायर्ड होता है। मिनिमम 30 डेज के अंदर ये आपका तमाम प्रोसेस हो जाता है, चाहे आप किसी यूनिवर्सिटी की तरफ से करवा रहे हो विद इन एडमिशन प्रोसेस, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज भी जो है वो नोस्ट्रिफिकेशन प्रोसेस के अंदर शामिल हैं। तो इस वजह से आपको यहां पर यही रिकमेंड किया जाता है कि ऐसी यूनिवर्सिटीज को चूज करें जो आपके डॉक्यूमेंट्स की इवेल्युएशन भी कर दें और आपके डॉक्यूमेंट्स को नोस्ट्रीफाई भी कर दें। अदरवाइज आपके पास ये ऑप्शन तो अवेलेबल है ही है कि आपने अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स को प्राग सिटी जो है वो मेल करना होता है, कोरियर करना होता है उनके सिटी हॉल में, जिसकी वो 3000 जो है वो चेक क्राउन फीस चार्ज करते हैं for bachelors and masters documents. इन दोनों प्रोसेस की जो है वो 30 टू 60 डेज की टाइम ड्यूरेशन होती है। मिनिमम 30 डेज के अंदर अंदर आपके ये दोनों प्रोसेस हो जाते हैं। इन केस अगर कोई डॉक्यूमेंट उनको फर्दर रिक्वायर्ड होता है, कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट चाहिए होता है, तो वो बात 60 डेज पे भी जा सकती है, बट वो आपसे कॉन्टेक्ट करके आपको बता देते हैं अगर आपके किसी डॉक्यूमेंट में कोई इश्यू नजर आए। सो व्यूअर्स, ये तीन प्रोसेस होते हैं सुपर लीगलाइजेशन से लेके नोटराइजेशन तक का और नोटराइजेशन से लेके नोस्ट्रिफिकेशन तक का। इन तीनों प्रोसेस को आपने फॉलो करना होता है। इन तीनों प्रोसेस से रिलेटेड ही हमारे स्टूडेंट्स को बहुत सारी डिफिकल्टीज और कंफ्यूजन्स का सामना करना पड़ता है। उम्मीद करता हूं मैंने कोई पॉइंट मिस नहीं किया होगा।
इन केस अगर मैंने तीनों स्टेप्स के अंदर कोई पॉइंट मिस कर भी दिया है, आप जरूर कमेंट बॉक्स में पूछें, अपनी क्यूरीज जो है वो जरूर कमेंट बॉक्स में शेयर किया करें, जिनसे हमारी भी इस्लाह होती है और हम आपको भी आंसर्स प्रोवाइड करते हैं। तो व्यूअर्स, ये थी आज की हमारी video documentation process of Czech Republic के हवाले से। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आप तक राइट और हेल्पफुल इंफॉर्मेशन पहुंची होगी। मजीद इस तरह की हेल्पफुल और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।